सोनकक्षिव मंदिरों में नंदी की प्रतिमा द्वारा पानी और दूद पीने की जानकारी आग की तरह फैली है मंदिरों में लगने लगा श्रद्धालों का ताता चमच का टोरी में दूद और पानी लेका लोग मंदिरों में पहुँचे सोनकक्ष और ग्राम सावेर में जैसे ही लोगों को पता चला कि नंदी द्वारा दूद और पानी पिया जा रहा है तो वैसे ही लोग कटोरी और चमचले कश्व मंदिरों में पहुशने लगे और अपने हाथों से नंदी की प्रतीमा को पीने और दूद के पानी को होड़ लग गई इस में चमतकार में माना जा रहा है देखने वाली बात या है कि पानी पलाते समय पानी के एक बूंद नीचे भी नहीं कर रही है और लोग इसे इश्वर का चमतकार मान रहे है साज़त बतान की खास रपूट इसके बारे हम यह कहना चाह रहे है कि हमारे खेड़ापती मंदिर सुलकसाविर में भी दूद और पानी पी रहे है और हमारे छोटा मंदिर इसमें भी पानी और दूद पिया जा रहे है